हेलो श्टिटरेंट वेलकम तो जेस्याम क्लासिस दोस्तों पिछली कुछ क्लासों से हमने स्टार्ट किया था अपना सब्जेक्ट सेटिंग अप बिजनिस एंटिटीज एंड क्लोजर और जिसका हम कर रहे थे चैप्टर नंबर टू चैप्टर नंबर टू इसमें कौन सा है दोस्तों टाइप्स ओप कंपनी तो हम क्या कर रहे थे टाइप्स ओप कंपनी कर रहे थे और हमने उसके कुछ फॉर्म अप ओगनाजेशन डिस्कस कर लिया थे आज हम उसी के आगे कॉंटिन्यू करेंगे तो देखते हैं हम सब्सक्राइब करेंगे तो इसका हम चैप्टर नंबर टू कर रहे थे और चैप्टर नंबर टू के जो हम डेक्रेशन कर रहे थे टाइप्स ओप ओगनाजेशन की इसमें नेक्स्ट नंबर पर है दोस्तों है अकेला कोई भी परसन हें इंदो एंडिवाड़िट फैमिली को नहीं बना सकता है क्योंकि जब वो अकेला होगा तो उसके फादर के नाम पर अल्रड़ी कोई ना कोई एचेफ होगी होगी तो अगर वो अकेला अपनी बनाना चाहता है तो उसको उसके लिए मैरिज करने तो देख सकते हैं एंडिवाड़िड फैमिली जैसा कि नाम से ही लग रहा है किसके दुआरा बना जाएगी एक फैमिली के दौरा बिला फैमिली के हम एक खाust nab 마음에 बना सकते हैं अगर किसी परसन की नाम से हो जाएगी तो औरिबारा हवंशन में करव आएगी क्या marriage होने की तुरंद बाद create तो होगी, क्या वो function में आ सकती है? No, उसके लिए उन्हें कुछ documentation करना होगा. क्या documentation करना होगा? ये भी हम आगे देखते हैं. देख सकते हैं. H.E.F. consists of a common ancestor and all his legal descendants including bides and unmarried daughters. ये कहला कि H.E.F. consists of a common ancestor जो भी लोग अभी present में हैं, उनके पूरवज जो हैं, सबके common हैं. जो भी एक family के हैं, उनके पूरवज क्या हैं? common हैं. अगर किसी wife है, तो जो उसके पूरवज क्या होंगे, उसके father in lodge उसके पूरवज होंगे. और बाकी के जो descendants हैं सारे के सारे वो भी उनके family member ही होंगे. कोई भी co-personal जो H.E.F. का partner होता, उसको क्या वक्ती? co-personal और जिसका manager होता, उसको क्या वक्ती? करता. तो कोई भी co-personal जो member सिक ले सकता है, वो सिर्प और सिर्प किस से ले सकता? वर्ट से. अगर उस family में पैदा हुआ होगा, तभी वो उसका member बन सकता है, अधरवाज किसी भी तरीके से एक H.E.F. का कोई person member नहीं बन सकता है, जैसे कि आप company जैक में देखते हैं, एक member बनने के लिए कई सारे वहाँ पर steps दिये हुए हैं, लेकिन वहीं अगर हम देखेंगे एक ही तरीके से बन सकता है, और दोस्तों कौन-कौन person H.E.F. में आते हैं, हिंदू लोग के अंडर गवर्न होते हैं, और इन्हें हिंदू लोग फोलो करना होता है, usually hedge assets which comes as a gift, दोस्तों नोर्मली जो हमारी H.E.F. होती है, उसके पास जो assets होती हैं, properties होती है, वो किस से मिलती हैं, उनकी पूरवजर से मिलती है, तो वो उनको as a gift मिलती है, यह as a inheritable rights के अंडर उनको मिलती है, या फिर कुछ assets है कुछ property उन्होंने अपने आप purchase की होगी, तो वो उनको acquired property की category में आ जाती है, वो उस प्रोपर्टियों जो उन्होंने purchase की है, या फिर जो उनको gift मिली है अपने पूरवजर से, वो क्या करेंगे, आगे आने वाली generation को handover कर देगे, अभी करहा, once formed, must be formally registered in its name, should have legal deed, यह करहा, once formed, जब भी आप बनाओगे, कभी भी आप बन होगे, must be formally registered, उसको formally register करना जरूरी होगा, in its name, HF का एक नाम भी होगा, नाम क्या होगा, जो उसका करता होगा, उसी के नाम पर HF हो जाएगी, सिर्फ बाद में क्या लगाना है, HF लगाना है, for example, किसी करता का नाम रामकुमार है, तो वो रामकुमार HF के नाम से अपनी HF को register करा सकता है, should I have a legal rate, जैसे LLP में यह partnership firm में एक deed होती है, एक agreement होता है, उसी तरह से दोस्तों, यहाँ पर भी एक deed मरा जाएगी, जिसमें सारके सारी टंसन कर्डिशन और जू बिजनी से, फैमली बिजनी से, उसको define के जाएगा, किस तरीके से वो run करेगा, ठीक है, और य separate legal entity का मतलब है कि जो इसके co-person होंगे, अगर उनकी कोई अलग से income है, माल लो चार member है, एक हेप में और उनका एक family business भी है, जो उन्होंने एक हेप के अंडर run कर रहे हैं, लेकिन उसके दो co-person जो हैं, वो अलग से job भी करते हैं, तो उनकी income, हेप की income है, एक साथ मिला ही नही है कि, वेकोज यहाँ पर सिर्फ income tax पर बच के लिए है, हेप को एक separate legal identity माल जागा है, यानि हेप एक अलग person है, और बाकी के लोग जो है, एक अलग person है, देखा रहा है, the same tax selects are applicable to हेप as to individual, दोस्तों आपने देखा होगा, जब इंकम tax अलग act applicable होता है, किसी person पर, तो हेप की अलग से category दी हुई होती है, अगर नई दी हुई होती है, तो individual में ही हेप को consider कर लिया जाता है, यानि कि जो basic exemption limit एक individual की category में available होती है, वो ही basic exemption की limit किसको भी available होंगी, हेप को भी available होंगी, अब देखते हैं दोस्तों इसकी कुछ characteristics, characteristics of हेप की क्या है, ये गवन होता है, गवन भाई हिंदू लोग, तो हेप किसके तुरू गवन होता है, हिंदू लोग के, controlled manage under हिंदू लोग, तो सारा का सारा process किसके according होगा हिंदू लोग, यानि कि कोई dispute होगा, तो किसके तुरू गवन होगा हिंदू लोग के अंदर, ठीके, और कित होगा by one person cold करता तो उसका नाम क्या होगा करता उसका नाम होगा या फिर उसको मैनेजर भी बोल सकते हैं membership कैसे आ सकते हैं जैसे हम पहरे डिसकस कर सके हैं only by birth अगर आप किसी family में पैदा हुई है आपकी वर्थ हुई है तभी आप उस family के co-partner बन सकते हैं अगरवाइज नोट liability क्या है accept दा करता करता को छोड़ करके बाकी सभी member की liability क्या होगी दोस्तों limited होगी जितना जितना उनका share है ठीक है करता की क्यों unlimited है वो ही सारे का सारा काम को manage कर रहा है क्या पता उसने कुछ hf के नम पर अपने personal interest से कुछ amount टुठा लिया हो या personal benefit के लिए कुछ काम कर लिया हो या hf के किसी payment को personal benefit के लिया हो इसलिए hf जो करता है उसकी liability यहाँ पर unlimited कर दी गई है कि भया तुम सारा का सारा देख रहे हो तो तुम्हारी liability यहाँ पर unlimited होगी तुम्हे ही responsible होगे अगर कुछ गडबड होती है या कुछ भी यहाँ पर happening होती है या फिर लेंदार अगर लेने के लिए आती है तो उसकी personal assets भी यहाँ पर जा सकती है next आता है permanent existence उस्तो जो हमारी hf है उसका existence permanent रहता है यहनकि members may come and may go but hf हमारी चलती रहती है जब तक कि सारे members उसके ना चले जाएं minor also a partner दोस्तो वैसे तो minor एक contact रने के लिए भी eligible नहीं होता है लेकिन हिंदू लोग के अंदर hf बनाने के लिए minor को भी rightful दे दिया गया है कि minor भी क्या हो सकता है दोस्तो partner हो सकता है क्यों हो सकता है क्योंकि इसमें birth के time से ही उसको क्या आ जाती है membership मिल जाती है तो minor 18 साल तक वो भी minor रहेगा और minor hf का partner हो सकता है कोई दिक्कतवाली बात नहीं है implied authority किसकी है करता की है only करता है the implied authority to contact यानि किसी भी case में अगर कोई person आयेका directly business करने के लिए तो वो कोई और partner अगर नहीं भी है वहाँ पर पर जाने तो करता ही सारे के सारी मामले को handle कर सकता है because hindu लोग के according जो hf की category है उसमें करता को ही implied authority दी गई है contract करने के लिए only at the will of all partners यानि कि अगर सभी partners की ये विश है ये विल है या ये अच्छा है तभी वो उसको dissolve कर सकते हैं खतम कर सकते हैं फिर close कर सकते हैं अदरवाई ये close नहीं हो सकते हैं next देखते है benefits क्या है benefits से लोग तो easy to start है यानि कि आप इसको easily start भी कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादा कुछ है नहीं है आपकी marriage होगी आपके अच्छा बन सकती है जब तक आपकी marriage नहीं होती है तो आप अपनी father की अच्छाप के अंडर आते हैं अगर आपके father की अच्छाप है तो आप उसके co-pass होंगे तो easy to start है सिर्फ आपके deed बनाना है जैसे partnership में बनाते हैं और आपकी अच्छाप start होगी है आपको एक pen card के लिए apply करना होता है और उसको एक bank account भी open करना होता है अच्छाप के number efficient management हो सकता है क्योंकि एक ही family के सारे के सारे लोग है हमें सबका nature पता होता है कि किसका कैसा nature है कौन किस चीज में expert है यहाँ पर कोई जोट भी नहीं बोल सकता है ठीक है तो management क्या होगा efficient हो सकता है secrecy हम maintain करके चल सकते हैं दोस्तों कोई ऐसा process हम या ऐसा business कर रहे हैं कि जिसमें secrecy maintain करने की जरूरत है तो यहाँ पर एक अच्छी खासी secrecy maintain हो सकती है just like as proprietary firm में हम लोग कर सकती है prompt decision यहाँ पर ले जा सकती है यानि कि हम बड़े easily decision और बड़े कम time में एक अच्छा खासा decision ले सकती है because हमारे family member ही involve है और अपनी family member के बारे में एक करता जो manager है जो family का सबसे aged male member है वही क्या होता है करता होता है तो वो सब अपनी family के overall interest को देख करके ही कोई भी decision लेगा या कुछ cases में अपने family member के जो member है उनको साथ मिलकर करके लेगा उनकी सलहा लेने के बाद में कुछ decision वो लेगा तो यहाँ पर prompt decision हम ले सकते हैं economy यानि कि दोस्तों economy को भी यहाँ पर फायदा होगा अगर आपके अच्य अप सही तरिके से चलती है यानि कि आप अपने family business के लिए अच्य अप बनाई हुई है तो family business के साथ साथ family को growth होने के साथ साथ आप economy में भी कुछ contribute कर रहे है credit facilities इन joint family business credit facilities are more यानि दोस्तों अगर एक बन्दे की इतनी credibility होती है उससे जाथ कहीं जादा होती है एक joint family की तो इसलिए joint family के case में यानि कि हच्य अप के case में क्या होती है credit facility हमें जादा मिलने की क्या रहती है possibility रहती है HF deed में दोस्तों कुछ points हम देखेंगे creating HF deed is not mandatory mandatory तो नहीं है लेकिन अगर बना कर रखेंगे तो जादा beneficial होती है however it is always beneficial to have a HF deed यह कहरा कि mandatory तो नहीं है लेकिन हमेशा beneficial रहती है कि अगर आपने HF deed एक बनाई हुई है यह किसमे होगी दोस्तों एक written format में होगी formal document on stamp paper एक stamp paper यह हमें लेना होगा किसके according लेना होगा यह stamp actor गवन होता है state app से यानि जिस state में आपका registered office होगा या आपका घर होगा उसी state के stamp app के अंडर stamp duty pay करके हमें एक deed बनाना होगा state name of all members करता and name of HF जो हमारा deed बनेगी उसमें क्या के दिटल होगी basic हम यहाँ पर दोस्तों point को cover कर रहे हैं उससे ज़्यादा भी आ सकती है तो यहाँ पर basic points में आ जाएगा अगर यह question आता है तो आप in points को लेगे तो आपको अच्छे marks मिल जाएंगे तो residential address है वही permanent है या फिर नहीं इनके नाम के साथ-साथ बहुत सब details भी आ जाएंगी और name of HF भी क्या होगा उसके detail भी आ जाएगी अब यह कहरा कि करता कौन होगा L- male member becomes करता of HF यानकि जो हमारी family का सबसे बड़ा male member है वही क्या माने जाएगा करता माने जाएगा name of HF usually the name of करता followed by HF जो HF का नाम होगा क्या होगा जो करता का नाम है उसी नाम में HF लगा करके for example रामकुमार का रामकुमार HF कर जाएगा आप कुछ और नाम भी रख सकते हैं अगर किसी नाम से mismatch हो रहा है अगर आप register कराने के लिए जाते हैं तो आपको थोड़ा नाम change करना पड़ेगा अधरवाइज आप ऐसे भी कर सकते हैं also state capital हमें capital भी अपनी deed में बतानी होगी with which HF has been initiated starting में कितनी capital जैसे हम अपने business में normal partnership, partnership, LLP, company में लगाते हैं उसी तरह दोस्तों हमें अगर HF का हमें business start कर रहे हैं obviously बात है आप HF बना रहे हैं तो business के लिए ही बना रहे होंगे तो हमें initial कितनी capital हमें रखी है वो भी हमें यहापर define करने होगी और HF के पास एक अपनी rubber stamp भी होनी चाहिए है करता को pen card के लिए हमें भी apply करना होगा अपनी HF का after allotment of pen opening bank account the HF is now functional हमें क्या करना है pen card लेने के बाद में हमें bank account के लिए open करना है और after getting bank account opened HF हमारे यह functional है यानि अब आप यह काम करने के लिए business practically करने के लिए क्या है ready है अब second जो हमारा point आता है दोस्तों वह है multi-state cooperative society यह बहुत ही important topics है तो यह exam बगएरा में भी काफी बार आता है तो यह govern होता है multi-state cooperative society act 1984 जो modified हुआ था last two था हो जाने में उसके बाद भीश में कुछ minor change ही जाए है लेकिन जो major changes आये थे 2002 के बाद नहीं आये है ठीक है तो multi-state cooperative society होता है कि एक ऐसी society society अपने normal पड़ी होगी लेकिन multi-state cooperative society आती है एक ऐसी society जो इंडिया के multiple states में अपना work कर सकती है लेकिन जो normal society होती है वो state specific होती है जो state के register office से register होती है लेकिन जो multi-state cooperative society होती है ये दोस्तो centralized registered होती है जैसे कि MCA होता है या register of companies होती है लेकिन ये register of companies के पास register नहीं होती है इनका अलग से register होता है central level पर central register of cooperative societies होता है उसके पास ये register होती है तो आप accordingly लिख सकते हैं और जो भी मैं notes यहां पर आपको show कर रहा हूँ उसको आप notes जरूर कर लें अपने register में और description में भी कुछ time में आपको link मिल जायागा तो आप से भी आप download कर सकते हैं और दोस्तों हम ये जो हमारी series चले हैं इसमें हम सारा का सारा syllabus cover करेंगे और with full support तो आप देखिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसको जबूर share किजिएगा और कुछ time में दोस्तों हम FM की भी class start करने वाले हैं जो की सारा का सारा हम उसका भी syllabus cover करेंगे तो देख लेते हैं benefits of multi-state cooperative society जिसको हम MC MS CSB पढ़ेंगे इसका थोड़ा चेंज कर लगा है ठीक है provides loan at reasonable rates of interest to poor यहनी यह करा है कि जो multi-state cooperative society होगी और इसमें भी दोस्तों कई category होती है जैसे आपने देखा होगा credit cooperative society farmer cooperative society इस तरीके से कई category की cooperative society यहाँ पर होती है जैसे अमूल है अमूल भी starting में cooperative society के तोर पर ही start होगा था मंतर मूँ भी अगर आप देखेंगे तो आपको clear हो जाएगा कि किस तरीके से अमूल की सुरुआत हुई थी तो अगर हमारी society की category क्या है credit cooperative society है तो credit cooperative society में हम क्या करते हैं जो members होते हैं वो ही पैसा इखटा करते हैं और किसी needy member को loan provide कर देते हैं at lowest interest rate so that कि उसका कुछ फायदा हो जाए और जो members होते हैं उनको हम कुछ interest provide कर देते हैं जो भी उन्होंने अपना पैसा लगाया हुआ है can function pen India pen India का मतलब यहाँ पर permanent account number नहीं यहाँ पर purchase stand all over nation यानकि यह पूरे इंडिया में भी काम कर सकता है या फिर इंडिया के कुछ states में भी काम कर सकता है लेकिन इसको allowance होती है पूरे इंडिया में करने की अब यह अपनी सुवधा के according कर सकता है कि state में करना है या सभी में करना है as they can start branches in different district and state इन्हे number of branches open करने की भी facility होती है यानि कि जितना इनका business है उसके according ये branches open कर सकते है minimum compliance cost हो तो compliance cost यहाँ पर काफी कम रहती यानि कि आपको एक annual return file करनी होती है और आपको internally बागी documents maintain करने होंगे और जो हमारी multi level multi state cooperative society है उसके हमें ITR भी file करनी होगी credit ये करा credit society belongs to its members who are owners and customers of their society credit society क्या है अपने member को ही belong करती है जो उसके owner भी है और customer भी है यानि कि दोस्तों वो ही लोग तो उसको funding provide कर रहे है और उनमें से ही किसी needy person को small small amounts में हम लोग loan provide कर रहे है यानि कि यह हम कह सकते है कि owner भी वोई लोग है और customer भी उनमें से कुछ लोग है ठीक है तो यहाँ पर दोनों लोग same है और जैसे कि bank के case में भी यह होता है कि कुछ लोग तो पैसा अपने deposit करते हैं और कुछ लोग क्या हो लेते हैं credit लेते हैं लेकिन bank के case में यह हो सकता है कि जो member जो person bank का account holder नहीं है पहले से वो भी loan ले सकता है लेकिन credit cooperative society के case में वो member loan नहीं ले सकता जो cooperative society का member नहीं है यानि वो person loan नहीं ले सकता जो member नहीं है तो loan लेने के लिए उसको पहले member बनना पड़ेगा same concept दोस्तों निधी company में भी apply होता है कि आपको पहले member बनना पड़ेगा तभी आप loan ले सकती है आगे देखते हैं formation of multi-state cooperative society आप multi-state cooperative society अगर register करना चाहते हैं तो उसको कैसे कर सकती है दोस्तों इसमें हम जितनी भी form of organization discuss करेंगे उसको किस तरीके चे register करना है उनके क्या-क्या compliance होंगे process of registration भी देखेंगे तो इस class में बने रहेगा आगे आपको बहुत ही अच्छी knowledgeful content मिलने वाला है तो हमें क्या करना है एक application हमें file करनी है in form कौन से form में form 1 में किसके file करनी है central register के पास central register of what cooperative society new Delhi यहनि आप किसी भी state में cooperative society register कराना चाते है multi state cooperative society तो आपको application देनी किस form में देनी है form 1 में देनी है और किस के पास देनी है central register के पास कौन से central register के पास cooperative society का जो कहा बैठा हुआ है दिल्ली में, new Delhi में बैठा हुआ है with the following documents यहनि application form 1 के साथ हमें कुछ और document भी देने होंगे बो document कौन-कौन से हैं आज़े देखते हैं यह certificate from bank studying credit balance in favor of the proposed multi state cooperative society यहनि कि हमें अपने bank card से एक certificate लेना है कि credit balance proposed multi state cooperative की favor में कितना पढ़ावा है multi state cooperative society की favor में कितना पढ़ावा है और उसके बाद हमें next है a scheme explaining how it has reasonable prospect of becoming a viable unit यहनि दोस्तों हमें जैसे एक normal business लोग होते हैं वो क्या गरते हैं project report बनाती है project report में business prospectus होता है कि आगे आने वाले time में business कितने आगे तक जा सकता है कितनी turnover हो सकती है और कितना हमें profit हो सकता है और हमारे business के क्या-क्या criteria रहेंगे तो दोस्तों यही same हमें एक scheme मना रही है जो explain करेगी how it has reasonable prospectus यानि जो reasonable है यानि कि ऐसा नहीं कि आपने first year में लिख जया कि वह 25 क्रोड की 50 क्रोड की turnover हो जाएगी तो आपको जो हो सकता है एक्चुल में उसी के आसपास रखनी है या फिर survey करा करके रखनी है otherwise आपकी application reject हो जाएगी becoming a viable unit ठीक है viable का मतलब है कि जितना हमारा खर्चा हो रहा है उसके लगभग हमारा पहुंच भी पा रहा या नहीं यानि कि यह कुछ हमें benefit भी दे पाएगा या फिर नहीं फोर खोंपी जो बाइलोज हमें अपने कुछ बाइलोज भी दोस्तों यहां पर बनाने पड़ेंगे बाइलोज का मतलब है कि जैसे company के कैसे में हम अपने article of association लगते है number random में क्या होता है दोस्तों object होता है और कुछ और clause होते है या बाइलोज में क्या होते है company किस तरीके से work करेगी क्या क्या duties रहेंगी उनके directors की उनके members की या company अपने members के साथ किस तरीके से behave करेगी बहुत सब लिखा होता है बाइलोज में तो आपको भी four companies provide करनी है अपने बाइलोज की proposed area of operation आपका area of operation कितना रहेगा यानि कि proposed है अभी उससे थोड़ा बद आप पर deviate कर सकता है लेकिन आपको फिर भी अपने अक्साप्टेशन बतानी है initially permitted for two states यानि कि अगर आप starting में देना चाहेंगे at the time of registration तो आप दो states के कुछ district या फिर old district of two states की information दे सकते हैं कि sir हमारा जो proposed area है वो इतना है ठीक है next है list of at least 50 members from each state along with id prob duly attested by chief promoter दोस्तों एक chief promoter हमें अपने resolution पास करके define करना है किस में से define करना है जो हमारे members है उसी में से define करना है ठीक है और अगर हमने 2 states की area of operation की proposition दी है तो हमें हर state से कम से कम 50 लोगों की details देनी है बिदोंके id prob जो की duly signed होंगे टेस्टेड होंगे बाई the chief promoter फिर है certified confidence of the resolution past by the proposed society specifying the name and address of one applicant to home center logistar में correspondence यानि कि हमें एक resolution पास करना है हमें मतलब multi state cooperative society को resolution में क्या लिखना है हमें एक नाम लिखना है और address लिखना है किसका लिखना है कि sir जो हम कुछ members है proposed member है of the proposed society के हमने एक अपना main जो leader है इस तरी के से एक तरह से leader बोल सकते हों कि sir हमने इसको अपने जो है उत्राइज कर दिया है तो उसको क्या बोलेंगे दोस्तों cheap promoter बोलेंगे तो उसी के थू उसी के mobile number email id या फिर address पर communicate करेगा कौन करेगा central register of society ठीक है और इसको हम remote कर दे content को additional document for societies having object related to thrift and credit and for multi-purpose societies देखते हैं कुछ old document हमें देने होंगे अगर हम किसलिए मना रहे हैं credit cooperative society के लिए हम apply कर रहे हैं क्या देने additional document में NOC देनी है from the ROC of the state or union tactics R.O.C.S का मतलब क्या दोस्तो रजिस्टार of cooperative societies ठीक है of the state for union territories अगर हम multi-state के लिए जा रहे हैं और हम credit cooperative society के लिए apply कर रहे हैं अगर हम किसी और तरह की farmer या फिर कोई और food बगारा के लिए अनाज बगारा के लिए बना रहे हैं तो उस case में हमें जो हमारा state का रजिस्टार of cooperative society है उससे NOC नहीं देनी है लेकिन अगर हम central के लिए वो central में भी किसके लिए credit cooperative society के लिए apply कर रहे हैं तो हमें NOC भी देना होगा state register से next है इस certificate to the fact that credential of cheap promoter verified by register of cooperative society of states दोस्तों जो हमारा state का credit cooperative society का register होगा वो जो हमने cheap promoter board resolution पास करके उत्राइज किया है उसके क्या करेगा credential का मतलब उसके id address प्रूप उसके mobile number email id बगारा चेक करके एक certificate provide करेगा और बो certificate हमें किसको देना है central register को देना है तो दोस्तों यह class आपको कैसी लग रही है यह मुझे comment करके जरूर बता दे रहें और कुछ टाम के बाद हम फिर light class भी start करेंगे अगर आप लोग इंग तरफ से comment आती हैं तभी all documents to be submitted in original with signature of the chief promoter for promoter on each page हमें सभी document original submit करने हैं यानि कि दोस्तों original हमें दिखाने हैं अगर हम दिल्ली वाले central register के office में जाते हैं या फिर हमें original की color copy करके उन पर ही sign करने होंगे otherwise हमारे वो valid नहीं होंगे ठीक है तो हमने दो चीज़े cover कर ली हैं क्या क्या कर ली है multi state cooperative society क्या है और उसका registration कैसे होगा और HF क्या थी उसके members कोनकोन हो सकते हैं और registration उसका कैसे होगा उसका दोस्तों हम आते हैं company पर ठीक है तो जो हमारी company होती है वो govern होती है section 2 और subsection 20 of the company jack it means a company registered under company jack 2013 और any other previous company actor यानि कि अगर कहीं भी company की बात आती है किसी भी तरह की company हो जो भी registered है या तो company jack 2013 के या फिर किसी previous company दो के अंडर तो वो कौन सी section में cover होगी section to subsection 20 में company के दोस्तों क्या characteristics हैं उनकी हम बात कर लेते हैं कई बार इस तरीका का question यह executive level पर चार marks का आ जाता है तो आप जरूर इसको प्रिपेर कर लें characteristics से आउ सकते हैं एक company की यह नोर्मल पूछ रहा यह नहीं कि private limited company की या फिर public की ओपेसी निदी इस बारे में नहीं बात कर रहा है जैसे कि आपसे किसी person की characteristics पूछें लगे तो एक normal person की जैसा सोचते हैं यह फिर किस बारे में सोचते हैं खाने के बारे में पढ़ाई के बारे में education के बारे में बर culture के बारे में job के बारे में यह government job के बारे में यह private job के बारे में ठीक है तो वैसे ही हमें company की और लेकिन यहीं आप कुछ points उपर नीचे करके अगर आपसे private limited company की पूछी जाती है तो एक दो point को हटागर के सेम ही यहाँ पर हो जाती है जैसे कि separate legal identity है यहने कि company और company के shareholders owner दोनों लोग अलग-अलग माने जाएंगे लोग की नेजर में हर लोग की नेजर में अलग-अलग माने जाएंगे परपेट्वल सक्सेस हैं यहनकि अगर member की death हो भी जाती है member यह छोड़के चले भी जाते हैं तो फिर भी हमारा business चलता रहेगा common seal होती है common seal का मतल करते हैं common seal पहले यह mandatory थी company act में लेकिन company act 2013 में amendment आई थी कवाई थी 2015 में उसके बाद इस provision को remove कर दिया गया और आप common seal को optional कर दिया गया अब भी जो बड़ी companies हैं वो common seal लगती है अधरवाइज छोटी private companies common seal को नहीं रखती है transferability of shares है एजपर section 42 यानि कि कुछ company में इसके regarding restriction है otherwise हम अपने share को transfer कर सके हैं separation of ownership from management यानि कि दोस्तों जो हमारे management है उसको ownership से हमने अलग कर दिया है अगर number of shareholders आपकी company में काफी जा रहा है 200-300 है तो वो सबके सब आना उनके लिए possible नहीं है और उनके लिए business को manage करना इसलिए उन्होंने management में कुछ लोग appointment कर दिये हैं जो कि business के जो सारे area हैं उनको अच्छे से manage कर सके हैं separate property यह दोस्तों company की property और company के owners की property separate होगी एक जगा उनको सामिल नहीं किया जाएगा जब तक कि corporate whale हमारी नहीं तूट जाती है ठीक है आपने देखा होगा company के नाम पर भी properties होती है किसी college के नाम पर जो property होती है वैसे ही company के नाम पर भी properties होती है जैसे कहीवार आपने सुनोगा कि कुछ जो बैंक की branch है वो bank ने rent पर ले रखी लेकिन कुछ जो branch है वो bank की अपनी है bank ने खरीद हुआ टीक है तो अभी Japanese के नाम पर है ना कि उसके members के नाम पर है ठीक है तो आगे हम देखते हैं अब यह कह रहा दोस्तोँ advantage क्या है advantage and disadvantage of a company form of business तो advantage में हम देख लेते हैं सबसे पहला है corporate personality हमारी ये corporate personality बन जाती है लोगों के नजर में हमारे customers के नजर में as compared to proprietorship हमें ज़्यादा तबज्जो मलती है उस case में Limited liability होती है दोस्तू Limited liability का मतलब कि जो members है जितनी capital के अन्होंने share acquire के हैं सिर्फ वो उसी के लिए responsible है यानि कि उसी के लिए limit लगे गई है अगर मैंने किसी company के 100 rupees के share purchase की है तो मैं 100 rupees देने के लिए liable हूँ यानि मेरी liability का है Limited है कितने तक 100 rupees तक टांस्प्रेवल shares हर company के shares टांस्प्रेवल होती है जिनकि आप उनको जब चाहें transfer कर सकते हैं कुछ cases में कुछ restriction आती हैं आगे आने वाले topics में हम वो भी cover करेंगे separate property होती है जैसे कि हम आभी discuss कर गए है capacity to है capable है और person है वो और company जैक्त में different किया गया है कि company इजे separate legal identity यानि कि separate person है किसकी नजर में लोग की नजर में और company को एक person बोला गया है Constitution of India की नजर में भी यानि Constitution of India में भी कहा गया कि company इजे person ठीक है तो company अपने नाम पर किसी दूसरे person पर case भी कर सकती है disadvantage के आँ दोस्तों company बनाने के formalities काफी जादा है disclosure हमें काफी जादा देने पड़ते हैं तो ये क्या है हमें एक तरह से हमारा disadvantage है कि हमें different types के दोस्तों क्या करने पड़ते हैं हमें disclosure देने पड़ते हैं और काफी formalities हमें निभानी होती है corporate disclosure अलग देने पड़ते हैं यानि कि हमें अपने employee को अपने employer को और employer को कुछ तो government को देने पड़ते हैं और कुछ public को देने पड़ते हैं ठीक है देखो हमने आपका पैसा कोई misuse नहीं किया है separation of control from ownership यह अच्छी बात भी है और बुरी बात भी है बुरी बात किसके prospectus है दोस्तो owner के owner के पता नहीं वो लोग हमारे पैसे को जो हमने लगाया है उसको सई से utilize भी कर रहे हैं उनकी वो चला भी पाएंगे या फिर नहीं कहीं लोगों के मुने में ऐसा रहता है ठीक है तो यह क्या disadvantage भी है greater tax burden यानि tax burden दोस्तो यह तो हम सभी जानते है company के case में काफी है लेकिन आप BJP की जो सिपसे central में government आई है तो company के case में tax burden को कुछ कम किया गया है तो detailed binding up process दोस्तो अगर हम company form of business को binding up में ले जाते हैं close करना चाहती है तो वहाँ पर काफी बड़ा process है अगर हम fast track road में भी जाते हैं फिर भी हमें अच्छा कासा वहाँ पर penalty pay करनी पड़ती है close करने के लिए आपको approach 20,000 रुपे की cost लग जाएगी company को close करने के लिए वहीं अगर आप बनाना चाहते हैं तो government fees आपकी 3-4,000 रुपे में बन जाएगी professional fees लग रहेगी और दोस्तों एक case आया था new origin limited versus union of India इसमें कहा गया था experience of shareholder और promoter is the experience of a company इस case में यह हुआ था एक company थी एक company नई बनी थी इसका नाम था ABC limited ठीक है इसके जो promoter थे तीन लोगों ने मिलके बनाई थी जो promoter ए था वो पहले proprietors इतने कुछ construction बगएरा का काम करता था पिछले 10 साल से जो और B person था और C person था यह fresh एकदम pressure थे यहने की कुछ अपनी पढ़ाय लगाय कर रहे थे और जैसे ही इनका course अगरे complete हुआ इनने कुछ business करने की सूजी और उसके कुछ टाइम बाद दोस्तो government department में एक tender निकला एक road construction या फिर building construction के रिखाड़ी ठीक है इस company ने इस tender के लिए apply किया तो जो भी इसका criteria था company ने सारा का सारा fulfill कर दिया लेकिन इस tender की एक condition ये भी थी कि जो भी apply करेगा उससे 10 year का experience भी होना चाहिए इसी काम में ठीक है तो इसी condition के तहरा बागी सारी condition fulfill थी इसी condition के अंडर department ने government department ने इस company की जो application थी उसको reject कर दिया और remarks में यही दे दिया कि आपको experience नहीं है 10 year का construction area में तो आपके application reject की जाती है company ने बोला कि हमारे जो 3 promoter हैं जिन्होंने company मनाई है 3 shareholder हैं उनमें से एक को 10-12 साल का experience है इसी field में लेकिन 2 नहीं है ठीक है कि आप उनके experience को यहाँ पर cover करोगे यानि उनके experience को company का experience मानोगे क्योंकि वो एक major part business का देख रहे हैं हम लोग सिर्प उनको support कर रहे हैं लेकिन department ने इस बात को नहीं माना company ने ABC Limited ने दिल्ली high court में case ढाल दिया high court ने भी department की favor में ही judgment दी कि department सही कह रहा है जो shareholder का experience है company का experience में count नहीं होगा company ने supreme court को appeal की कि sir ऐसा ऐसा हो रहा है supreme court ने कहा कि जो high court ने decision दिया है और जो department कह रहा है यह सब क्या है गलात है वाई ऐसा कुछ नहीं है experience of shareholder माना जाएगा किसका experience of company क्योंकि company को कौन लोग चला रहे है वो ही लोग तो चला रहे है वो ही तो suggestion देती है अपनी management को और हमारी एक छोड़ी companies देहे हैं तो इसमें तो shareholder और director से हमी person है यानि गो ही owner है और गो ही management को देख रहे है तो उस case में क्या करेंगे हम जो हमारी shareholder का experience है बुक किसमें count होगा company के experience में दोस्तों count होगा तो यह case हमें याद रखना है काफी important है और काफी बारी आ चुका है क्या नाम है new origins limited versus union of India क्या कहा गया है दो इसमें कि experience होपे shareholder और promoter is the experience होपे company अब दोस्तों कुछ point हम यापर देखते हैं यह direct हम किस से cover करेंगे अपने module से ही cover करेंगे उसके बाद हम next topic ppt से cover करेंगे तो यह कह रहा है company jack 2013 में हमें क्या गया provides for kinds of companies that can be promoted and registered under the act यह कह रहा है कि company jack ने कई तरह की company को बताया है जो क्या किस सकती है promote की जा सकती है और registered की जा सकती है under company jack आई है विच में भी registered और जो की कुछ इस तरीका से है तो तीन basic type में से कौन सी है दोस्तो प्राविट लिमिटेड कंपनी प्राविट लिमिटेड कंपनी और तीसरी क्या है OPC ओपीसी भी एक तरह से क्या है टूबी फॉंड आई प्राविट लिमिटेड कंपनी ठीके तो हमारी basic काटेगरी कितनी हो गई थी टाइपस ओ तो कंपनी जापर होंगी कौन होंगी private लिमिटेड, public लिमिटेड, OPC यहनि कि जितनी भी हम कंपनी बनाँगे वो इन तीन में से ही किसी न किसी कैटेगरी में जरूर है ही अगर फान तो कमपनी जापके under-registerd है तो वह इन में से ही सब काटेगरी अलग हो सकती है जैस no कांपनी जाएग्य एकोगे, नंटिय। सेक्शन 3 कहता है कि read with incorporation rule state that company may be found for any local purpose सेक्शन 3 कहता है कि company किसी भी local purpose, local object, local business के लिए बनाई जा सकती है by, मतलब by का मतलब कितने लोगों के दोरा बना जा सकती है यह कहता है seven or more person where the company, जहाँ पर company क्या है, public company है यहाँ पर company हम कैसी बनाने जा रहे है, public company बनाने जा रहे है और यह कह रहा है, point view में और हमें दो या दो से जादा लोग चाहिए, जहाँ पर हम company कौनशी बनाने जा रहे है private limited हम बनाने जा रहे है और रहा हमें पुल वही एक परसन से ही है जहां पर हम कौन सी कंपणी बना जा रहे हैं अपनी प्यारी OPC अगर हम बनाने जा रहे हैं यानि OPC भी क्या है दोस्तों एक प्राइवेट कंपणी है और लेकिन कुछ इसको अलग टेटराइज कर दिया गया है कैसे क्या है हम उसको भी आगे देखेंगे और किस तरह के से हम अपनी कंपणी में बना सकते हैं बाइज सब्सक्राइब करना होगा उन्हें कुछ कैपिटल और अपने नामने में लिखने होंगे कुछ प्रोसेस उन्हें कंपलाई करना होगा पूरा करना होगा किसके अक्वर्डिंग क्या करने के लिए रजिस्टेशन रहने के लिए आगे दखते हैं एक कंपणी फॉर्म अंडर सब्सक्राइब वन ने भी आइदर कंपनी लिमिटेड वाई सेर्स कंपनी लिमिटेड व ज़िए जो अभी हम सेक्ष्ण थिरी की सब्सक्ष्ण मेन पड़का आयada हूं, जो कहा रहा हा? साथ और ज्यादा परसंटे यह पबलिक के लिए जDINGर उर प्राइबेट के लिए और एक चाहिए-क मेन लिमिटेड वाई बनेगी वो इनमें से ही किसी केटिगरी की करना होगी यानि आप कह सकते हैं कि यह एक sub-category है या वो 3 इसकी sub-category थी क्या होगी या तो वो company limited by share होगी या फिर limited by guarantee होगी या फिर unlimited होगी unlimited का मतलब है कि unlimited के case में company limited by share हो सकती या निकि उसके पास share capital हो भी सकती है या फिर नहीं भी हो सकती है लेकिन liability उनकी limited होगी अगर unlimited liability वाले में company limited by share है यानि share capital है company के पास फिर भी जो उसके member होंगे जितने के उन्होंने share subscribe के हैं सिर्व उसी के लिए liable नहीं होंगे क्योंकि उनकी liability क्या है नाम क्या है unlimited तो उनकी personal assets भी यहां पर cover हो सकती है unlimited दक जा सकती है और उसके बाद subsection 2 में क्या कह रहा है कि जो भी company उपर private, public या OPC होंगी वो या तो limited by share होंगी या limited by guarantee होंगी या फिर unlimited होंगी उसके बाद दोस्तों कुछ और basic types की यहां पर company बताएगी है कौन कौन सी है statutory company है, registered company है और unregistered company है ए company may be incorporated by means of special act for parliament और यानी state legislature, अगर कोई company special act of parliament या state legislature act के अंडर बनी हुई है तो उसको हम क्या करेंगे दोस्तों statutory company करेंगे, जैसे कि LIC Open India बनी हुई है, या कुछ government के क्या है, NBFC है कुछ government के bank है तो एक special act पास करके बनाएगे है जैसे कि SBI है, LIC है तो उस तरह की company क्या होंगी statutory company होंगी और कुछ है, registered company है company registered अंडर company's act और any other previous company लो तो जो company registered है, किसके अंडर company's act के या फिर किसी पहले previous company's act के अंडर, उनको हम क्या करेंगे दोस्तों, registered company करेंगे unregistered company हम किसको करेंगे तो एन अन्रिश्टर्ड कंपपनी इस एक कंपपनी विच इस नोट रिजिस्टर्ड और कवर्ड अंडर दा प्रोविजेन ओप कंपपनी जाग दोजार ते रहें सक्षन 375 इंकलोण पारटनर्शिप फार्म, रेलवे कंपपनी इंकोरप्रेटेट अंडर आट्ब और प्रोव और और इंडिएन लोर रिजिस्टर्ड अडर एनि प्रिविएसट लो यह काह रहा है कि अन्रिजिस्टर्ड कंपपनी होंगी जो जो की रिजिस्टर नहीं है जो कवर्टी है company jack के section 375 में for example partnership firm which is not registered वो यहां पर cover हो जाएगी और यहां पर proprietorship भी हमारी कुछ cases में cover होती है तो जो statutory company है तो वो किसी special act के अंडर बनी है और unregistered company जो registered है यह नहीं है for example proprietorship firm या partnership firm लेकिन हमारी बीच की main category क्या है दोस्तो registered company registered company कौन सी है जो company register है company check 2013 के अंडर या फिर पहले किसी company low candle ठीक है आगे देखते हैं जो registered company होंगी उन में से ही कुछ company होंगी limited by share और कुछ company होंगी limited by guarantee और कुछ होंगी unlimited company ठीक है और इन तीन मेंसे ही कुछ company होंगी private होंगी कुछ public होंगी और बाकी यह कुछ सब कैटेगरी हो रा गई है कुछ foreign company होंगी कुछ government company होंगी आपको confuse नहीं होना है section 3 subsection 1 में क्या गया क्या गया कि तीन तरह की basic basic type of company हो सकती है किसके अंडर company जाक के अंडर जो भी company बनेगी इन ही में से तीन कैटेगरी की बनेगी कौन्सी थी private थी public थी और OPC थी ठीक है और उन तीन कैटेगरी में कोई न इन तीन में से एक और feature होगा जो feature subsection 2 में दिये गए थी कौन्से थी limited वाई share होगी limited वाई guarantee होगी या फिर unlimited होगी या फिर unlimited होगी या ठीक है उसके sub category यहां पा आ गए जैसे foreign company है foreign company क्या होगी या तो private होगी या फिर public होगी OPC होजी नहीं सकती है क्योंकि OPC सिर्फ Indian resident person नहीं बना सकता है इनके पास सिर्फ दोई option है दोनों में से ही किसी एक प्रकार की बना सकते हैं और पहले हमने वो बांट रहा कि यह private बनाएंगे ठीक है फिर आपको देखना है आपको अपनी करना है कि सर आपको 2 option है या तो प्रैवेट बनालो तीक है या तो आप कौंसी बनालो या फिर पावलीं बनालो आप मैंनो मिस्टर जोन था मिस्टर जोन को आपने वाली के से बताया उसने कहा कि सर मैं private बनाने जा बाने घ् Temple है आपने आपके पास तीर और आते हैं आप लिमिटेड़ वाई शेर रखेंगे लिमिटेड़ वाई गारंटी रखेंगे जैने मुझे अब ही पैसा चाहिए तो उनिमिटेड में यह है कि उसके जो बाकी में रहें हो सकता रेडी न हो वो कहारा है कि मुझे limited by share ही रखनी है ठीक है तो आपके डन हम limited by share के according आपके document प्रिपेर करते हैं कुछ और सब classification यहाँ पर आगे हैं जिनको अलग-अलग तरीके से अलग-अलग नामों से हम जानेंगे इनकोर्पेशन कंपनी को कुछ इस तरीके से बाटा गया है कौन सी जोस्तो इस टेच्वरी कंपनी जो की इस किसी special app के अंडर रेजिस्टर्ड है और रेजिस्टर्ड कंपनी जो की रेजिस्टर्ड है फिर पुराने किसी कंपनी लोग के अंडर रेजिस्टर है उसके बाद देखते हैं क्लासिफिकेशन ओन देशिस ऑफ लेवल्टी यानि कि उसी की बात कर रहा है जो ऊपर सब्सक्रेशन वन और टू और सब्सक्रेशन थी में बात की थी उसी को यह यहां पर फिर से अगर इन कोर्पेशन के बात करेंगे तो इस टैच्वरी कंपनी जो इसके पर प्रानिवाले के अन्रेश्टर नहीं है तो आपको के लिए हो रहा होगा कमेंट जरू करते हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लग रहे हो तो लाइक भी करते हैं कुछ अधर पॉम आप कंपनीज के बाते हैं जैसे की कंपनी हैं स्क्षिनेट कंपनी कुछ स्पेशल प्रपर के लिए वनाए जा सकती है स्पेशल पर प्रपेश कौं से ओंगे बिजनिस कुछ इस तरीके का होता है जो अब्जेक्ट आपकर बिजनिस का यहां पर डिफाइंड कर रखा है अगर आपके बिजनिस का जो अब्जेक्टिव है वो क्या है प्रोमोशन और कॉमर्स, आर्ट, साइन्स, स्पोर्ट, एजुकेशन, रिसर्च यानि कि कुछ भी होना चाहिए, काम होना चाहिए और इसका यह भी मर होना चाहिए कि जो भी हमारा अगर मालो इससे बिजनिस हो भी रहा है, मालो इन्हेंने कोई government hospital यानि कि कोई hospital को ला हुआ है किसी firm ने NGO बना करके लेकिन उनसे थोड़ा बहुत चार्च तो करते हैं अपना खर्चे चलाने के लिए अगर उसी खर्चे से कुछ profit हो भी रहा है तो उस profit को भी यह अपने objective जो काम है उसी को बढ़ाने में लगाएंगे ना कि अपने members को या जिन्होंने पैसा लगा है उनको बैटेंगे और तीसी कंडिशन क्या है intends to prohibit the payment of any dividend to its members यह कहा रहा है कि जो भी इसके member होंगे उनको कोई भी dividend यहां पर नहीं दिया जाएगा ठीक है बिरुकुल प्रोभिट कर दिया प्रोभिट ही कर दिया किसी भी case में कोई भी यहां पर may be allowed to be registered as limited company without addition to its name of the bird limited और private limited यह कहा रहा कि इस तरीके की जो company होंगी उन्हें जरूरी नहीं कि वह अपने नाम में limited लगाए या private limited लगाए लेकिन उन्हें कुछ ओल लगाना होगा और central limit उनके एक license भी इस्यू करने होगी उन्हें लगाना होगा जैसे council होगया foundation होगया association होगया उस तरीके के में कुछ नाम अपने लगाने होंगे उसका दोस्तों हमारा topic आता है government company government company हम दोस्तों आगे देखेंगे जब हम इसका process बताएंगे कि किस तरीके से registration होगा foreign company भी हम आगे बताएंगे और holding company अब हम बात करते हैं ठीक है इसको हम प्रिपटे की help से करते ह हम आहिए हैं हम आहिए